Good morning students. I will teach this chapter, chapter 12, <clears throat> Water Scarcity and Pollution. Today's topic is Effects of water pollution. Water pollution से इफेक्ट्स क्या पड़ते हैं आपको? तो water pollution has a number of adverse effects. जो प्रभाव हैं इसके वो वाटर पोल्यूशन के कैसे पड़ते हैं? तो we can not drink polluted water. Drinking polluted water many cause disease like jaundice, typhoid, cholera and dysentery. Disease that are spread through water are called water borne disease. अब आप ये जानते हैं कि हम लोग जो है पोल्यूटेड वाटर पी नहीं सकते। जो प्रदूषण युक्त पानी है, जो गंदा पानी है, उसको क्या पी सकते हैं? वो नहीं पी सकते। तो ये जो, जो drinking water, drinking polluted water में कॉज डिजीज, इसमें क्योंकि क्यों नहीं पी सकते हैं कि इसमें बहुत सारे जो हैं डिजीज़, बीमारियाँ होती हैं। इसका कारण जो है सबसे बड़ा वो है कि इसमें बहुत सारी बीमारियाँ होती हैं। अगर हम गंदा पानी पी लेंगे जो पोल्यूशित है तो उसमें जॉन्डिस, टाइफाइड, कॉलरा और डिसेंट्री जैसी बहुत सारी और भी अनेकों बीमारियाँ हो सकती हैं। और ये क्या होता है, डिजीज़ दैट आर स्प्रेड, ये स्प्रेड भी होती है। अगर एक को हो गया तो एक दूसरे से फैलती जाती है। अगर ये गंदा पानी अगर कहीं पे आ रहा है तो जो भी है उस पानी को जो भी पी रहा है उधर का पूरे लोग जो हैं इफेक्टेड हो जाते हैं। तो ये स्प्रेड हो जाती है, फैल जाती है पूरी बीमारियाँ। तो इसको क्या बोलते हैं, वाटर बोर्न डिजीज़, मतलब पानी से उत्पन्न हुई बीमारियाँ ये हैं जो ये इनका स्प्रेड भी होता है। क्योंकि अगर कहीं पर किसी जगह पर अगर गंदा पानी है तो उस, उसी पर्टिकुलर जगह पर वो ड्रिंकिंग वाटर है, पीने वाला पानी, और सभी लोग ले रहे हैं, तो जिन जिन घरों में वो पानी चला जाएगा और जो लोग जो लोग उसको पी लेंगे वो सारे के सारे उन पे इफेक्ट पड़ेगा उस पानी का। और उस बहुत सारी उसमें डिजीज़ है तो जनरली वो क्या होगा, उनका वो बीमार पड़ जाएंगे। The pollutants use up the oxygen present in water. This cause the animal and plants living in water body to suffocate. अब पोल्यूटेंट्स यूज अप वो ऑक्सीजन प्रेजेंट इन वाटर। अब क्या है कि अगर गंदा पानी अगर पोल्यूटेड है तो उसमें ऑक्सीजन नहीं रहेगा, रहेगा क्या? तो ऑक्सीजन नहीं होगा तो उसका सबसे बड़ा कारण क्या हो जाएगा, अगर गंदा पानी हो जाता है तो उसमें ऑक्सीजन की जो है प्रेजेंट टाइम में वो क्या हो जाएगी, वो ख़त्म हो जाएगी, वो रह नहीं जाएगी। तो उसका सबसे बड़ा कारण ये होगा जो एनिमल और प्लांट्स जो उसमें होते हैं एक्वेटिक वाटर में, जो पानी से में होते हैं ना, बहुत सारे नीचे प्लांट्स होते हैं, तो आपने देखा होगा, और एनिमल्स भी होते हैं, तो वो क्या होगा, वो सांस लेने में उन्हें प्रॉब्लम होने लग जाएगी और वो फिर क्या होगा, मर कम मरने लग जाएंगे, बीमारियां उनको आ जाएंगी, बहुत सारी बीमार बीमार हो जाएंगे और वो छोड़ के नदी बाहर भागेंगे। और चूँकि वो पानी के हैं एनिमल, तो वो कहाँ जाएंगे, बाहर जाएंगे, लैंड पे जाएंगे तो भी मर जाएंगे और उसमें रहेंगे तो भी मरेंगे। तो उनको बहुत सारी बीमारियां हो जा हो सकती हैं पोल्यूटेड वाटर से। अब इसके प्रभाव, इससे बचाव के कारण, preventing water pollution. Water pollution can be prevents by following these steps. अब कुछ स्टेप्स हैं जिनको अगर फॉलो करेंगे तो वाटर पोल्यूशन से हम लोग बच सकते हैं। तो we should not dump garbage into water bodies. सबसे पहली बात तो हमें गंदा कूड़ा करकट कचरा जो है वो वाटर बॉडीज़ में नहीं डालना चाहिए, पानी में नहीं डालना चाहिए, लेक में, रिवर में, सी में, ओशन में, कहीं भी उसको नहीं हमको फेंकना चाहिए। The waste from houses of uh, or factories should be returned before being released released into water bodies. और जो फैक्ट्री और कारखानों से और उससे पानी और गंदा पानी निकल के आता है घरों से, उसको जो है जो रिलीज़ होता है वो उसको ऐसा ध्यान करना चाहिए कि वो जाकर के पा नदियों में ना मिले उसको गंदा पानी। अगर वहाँ जाकर के मिलता है ना तो पूरी की पूरी नदी गंदी हो जाती है, वो पूरा का पूरा तालाब वो गंदा हो जाता है। तो उसके बाद वो पानी जो लोग यूज़ करेंगे वो इफ़ेक्टेड होंगे। तो ये गंदा पानी जो घरों से निकलने वाला है, लोग नालियाँ बना देते हैं वहाँ तक कि उसमें चला जाएगा, पानी में पानी मिल जाएगा। तो वो गंदा पानी अगर आ रहा है, फैक्ट्रीज़ में तो बहुत सारे केमिकल्स वगैरह होते हैं, वो तो तुरंत ही इफेक्ट करते हो, और घरों से भी गंदा पानी निकलता है, तो उसको ये देखना चाहिए कि वो नदियों और तालाबों में ना जाए। We should not wash clothes or bath animals near a water bodies. और ये भी ध्यान देना चाहिए कि वो जो अगर पास में कोई नदी या तालाब है तो हमको जाकर के वहाँ पे कपड़े नहीं धुलने चाहिए, क्योंकि जो साबुन हम लोग यूज़ करते हैं जो उसमें बहुत सारा केमिकल होता है और उससे भी हमारा जो है पानी गंदा होता है। और एनिमल्स को नहला देते हैं तो एनिमल्स की जो गंदगी बॉडी पर से निकलती है वो भी सारी, उससे भी पानी गंदा हो जाता है। आप अच्छा वो एनिमल्स का चुआ हुआ पानी यूज़ करेंगे अच्छा लगेगा तो नहीं, अच्छा भी नहीं लगेगा और उसमें बहुत सारे डिजीज़ आ जाते हैं, वो भी पानी गंदा हो जाता है। तो इसको भी हमें ध्यान देना होगा कि हम ना जाकर वहाँ कपड़े भी ना धुलें और अपने एनिमल्स को नहलाने धुलाने का भी काम उनमें ना करें। बाहर जा कर के पानी लेकर नहला लें, बाहर कपड़े धुल लें, हम डायरेक्ट तालाब या नदियों में ये काम बंद करें।
We should avoid using chemicals fertilizer in our gardens. और एक बहुत बड़ा कारण है जो हम लोग फर्टिलाइज़र और केमिकल्स यूज़ करते हैं अपने जैसे खेत में यूज़ करते हैं और गार्डन में यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से कीड़े मकोड़े अगर उसमें लग रहे हैं तो मर जाएँ और उसका उत्पादन क्षमता भी ज़्यादा हो जाए, ग्रो ज़्यादा करे वो, तो इसके लिए एक तरफ से तो हम उसको बढ़ा रहे होते हैं, दूसरी तरफ से क्या होता है जब उसमें जो हम लोग केमिकल्स और फर्टिलाइज़र डालते हैं वो केमिकल युक्त होता है, वो केमिकल तो पानी के लिए हर चीज़ के लिए ख़राब होता है, उस टाइम तो वो कीड़े मर जाएँगे, बट वो एक तो एब्जॉर्ब कर लेते हैं पौधे और पेड़, वो भी हमारे लिए खतरनाक होता है। और वो जब पानी बरसता है तो धुल करके और जो मिट्टियों में ख़त्म तो वो हो नहीं जाता, वो तो उसी में रहता है, मिट्टी एब्जॉर्ब कर लेती है उसके फर्टिलाइज़र केमिकल को। तो जब पानी बरसता है तो वो बहती है मिट्टी और बह करके जो पास में नियर में वाटर बॉडीज़ हैं जैसे लेक है और रिवर है तो उसमें बह कर के चली जाती है। और वो केमिकल्स बह कर के जब जाते हैं तो वो पूरा का पा पूरा का पूरा पानी क्या है, गंदा हो जाता है। तो ये भी ध्यान रखना चाहिए कि उसमें पानी जा कर के ना मिले। तो हमें केमिकल और फर्टिलाइज़र का जो है उसको भी अवॉइड करना चाहिए यूज़ करने से, बल्कि ये जो आजकल जेनरिक चली हुई हैं उसमें उन चीज़ों को ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। ये नुकसानदेह नहीं होती है। और ये केमिकल और फर्टिलाइज़र्स, केमिकल्स युक्त जो फर्टिलाइज़र्स होते हैं वो अवॉइड करने चाहिए। वो हमारी ज़मीन के लिए भी ख़राब है और हमारे नदियों के लिए भी ख़राब है, वाटर बॉडीज़ के लिए भी ख़राब है। हम खाएंगे तो हमारी बॉडी भी इफेक्टेड होती है, मतलब वो किसी तरह से भी अच्छा नहीं। तो ये जो प्रिवेंटिंग वाटर पोल्यूशन है, जो प्रिवेंट कर सकते हैं, जो बचाव हो सकता है, कुछ ऐसे कारण हैं जो कॉज हैं जिनको हम अगर ध्यान देंगे तो उससे थोड़ा बहुत हम लोग बच सकते हैं। Thank you.